आज का तारीख है 2 जनवरी 2022। तो सबसे पहले सभी को नौ वर्ष की शुभकामनाएं और हैप्पी न्यू ईयर। आपके लिए दो तारीख को ही एक नोटिफिकेशन आया हुआ है, किसकी तरफ से? नबान्नो की तरफ से। नबान्नो कौन है? वो एक गवर्नमेंट बॉडी है, एक ऑफिस है जहां से सरकारी विभाग काम करती है। उसमें से एक नोटिस आया है दो एक दो हज़ार बाईस को, जिसमें आप लोग व्हाट्सएप में बहुत जगह पे आपने सुन तो लिया ही होगा कि आपका स्कूल क्या हो रहा है, बंद हो रहा है। लेकिन इस नोटिस में आपके लिए ऐसा क्या है जो जानना चाहिए, उसके लिए ही मैंने एक वीडियो बनाया है छोटा सा, आप उसको एक बार देख लीजिए ताकि अगला जो आप प्रिपरेशन करोगे अपने एग्जाम के लिए, चूंकि ये चैनल किसके लिए है, क्लास 11 एंड 12 के लिए है मेनली, तो मैं सिर्फ और सिर्फ इस नोटिस में केवल स्कूल की ही बात करूंगा कि स्कूल के लिए क्या कहा गया है और आपके लिए क्या कहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं, जिसमें आपके लिए कहा गया है कि पहले ही नंबर पॉइंट पे देखेंगे आप तो एक नंबर में कहा गया है कि all academic activities in school, school में जितने भी एकेडमिक एक्टिविटीज यानी कि स्कूल में बच्चों का जाना, पढ़ाई होना या जो भी कुछ करना है, colleges and universities shall remain close, वो बंद हो गया। दूसरी बात, only administrative activities shall be permitted with 50% of employee at a time. उसमें कॉलेज में हो सकता है या फिर स्कूल में जो एम्प्लॉय जाते हैं, टीचर जाते हैं या और भी जो मेंबर जाते हैं वहां पे, तो वो जा सकते हैं 50% कैपेसिटी के साथ। ठीक, ये आपका फर्स्ट नंबर हो गया, जो कि आप लोग को पता है कि हाँ स्कूल कल से क्या हो रहा है, बंद हो रहा है। तो मैं ये वीडियो क्यों बनाऊं, आपको जो पता ही है तो मैं क्यों बनाऊं, इसलिए बना रहा हूं क्योंकि आपके अंदर में कुछ मिस आ, मतलब मिस कैलकुलेशन ना हो जाए किसी चीज को लेकर। क्या चीज के लेकर वो हो गया, वो आपका एग्जाम को लेकर है कि बहुत मतलब ऐसा मन में आ रहा होगा कि हाँ अभी ये बंद हो रहा है, क्या पता ये बंद ही हो जाएगा ना, क्या एग्जाम होगा कि नहीं होगा। इसी नोटिफिकेशन में वो हिंट दे दिया गया है, आप देखिए यहां पर अपने आप समझ में आ जाएगा। और ये कब तक बंद है आपका, ये आपका पंद्रह एक दो हज़ार बाईस तक। तो पहला चीज तो यही है कि पंद्रह तक एक दो हज़ार बाईस तक ये कहा गया है कि ये जो अभी बंद किया गया है वो दिया गया है। ये इसलिए किया गया है क्योंकि सरकार ये देखना चाहती है कि जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है, जिसके तहत अचानक से जो ग्राफ है कोरोना का, जो इन्फेक्टेड हो रहे हैं वो बहुत बढ़ रहा है, और बढ़ने के साथ साथ थोड़ा अलार्मिंग सिचुएशन आ सकता है कि अगर बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो सरकार पहले से प्रिपेयर हो रही है। और यह ये वही कहा जा सकता है कि precaution is better than cure. अगर वो रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाती है तो हो सकता है कि बहुत ज्यादा एक ही साथ मतलब इन्फेक्टेड हो जाए, जिसको सरकार को संभालने में दिक्कत हो। लेकिन चूंकि ये लॉकडाउन लगाने से, पार्शियल लॉकडाउन लगाने से हो सकता है इसकी जो रफ्तार है वो होना तो सभी को है, रफ्तार इसकी क्या हो जाए, थोड़ी धीमी पड़ जाए ताकि सरकार उसको टैकल कर पाए। तो ये तो हो गया इसके लिए। और भी बहुत सारे ऑफिसेज वगैरह बंद है और कुछ को कहा गया है खोलने के लिए, तो हम इस पे चर्चा नहीं करेंगे। आपका चर्चा का विषय होगा कि क्या आपको एग्जाम के लिए क्या करना चाहिए। तो वो यहीं पे पहला तो ये हो गया कि पंद्रह तारीख तक ही ये किया गया है, पंद्रह तारीख तक देखा जाएगा, अगर सिचुएशन ठीक रहता है तो फिर से स्कूल खोल दिए जाएंगे। अब दूसरी बात, कि इसी का जो सेकंड पेज है उसमें जो फर्स्ट नंबर पॉइंट है वो आपके लिए थोड़ा देखना चाहिए। वो क्या है आपका कि Duare Sarkar camp starting second January 2022 are hereby postponed and will be organise again from first January first February 2022। यानी सरकार ये सोच रही है कि देखिए जो चीज जल्दी आता है वो जल्दी जाता भी है। अगर ओमिक्रॉन बहुत जबरदस्त फैला तो वो फरवरी तक खत्म भी हो जाएगा, क्योंकि सभी को होना स्टार्ट होगा और सभी को हो रहा है तो वो आ, इतना डेडली नहीं है, बहुत कम डेडली है, हो सभी को रहा है लेकिन ज्यादातर हॉस्पिटलाइज नहीं हो रहे हैं, माइल्ड केसेस है सब। तो वो कह रही है कि फर्स्ट फरवरी जो द्वारे सरकार आपका यहाँ स्टार्ट होने वाला था जनवरी में, अब होगा वो फरवरी में। यानी सरकार ये सोच रही है कि फरवरी में सब ठीक हो जाएगा, यानी आपको तैयारी करते रहना चाहिए। दूसरी बात कि आपका स्कूल को क्यों लिया गया है, बंद क्यों किया गया है, क्योंकि देखिए आपका यहां पर ये वाले पॉइंट में समझा जाएगा कि एटलीस्ट 50% of the institutional quarantine facilities, आप याद करो तो कि सब सेकेंड वेव आया था, existing during the second wave of Covid pandemic should be made operational. यानी कि सेकेंड वेव जब आया था तो बहुत सारे स्कूल को एक आपको क्वारंटाइन फैसिलिटी में बदल दिया गया था कि बहुत कोई को रखा गया था। चूंकि ओमिक्रॉन वेरिएंट जिसको हो रहा है वो एक अगर एक व्यक्ति को हो रहा है तो वो 70 व्यक्तियों को क्या हो सकता है, फैला सकता है। इसीलिए अगर इसीलिए कहा गया है कि भीड़ इकट्ठा ना हो। अगर होता भी है, किसी को हो रहा है, ओमिक्रॉन हो गया है तो वो अपने घर पे ही रहे। अगर थोड़ा सा भी उसको लगे कि बुखार वगैरह हो तो घर पे ही रहे। वो अगर बाहर निकलता है, गैदरिंग में जाता है तो वो बहुत लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है, भले ही उसे मरेगा नहीं लेकिन सिचुएशन पैनिक हो सकता है। इसीलिए सरकार क्या कर रही है, एक मेजर ले रही है कि अगर जरूरत पड़ा तो जो स्कूल है उसको क्वारंटीन में फिर से बदला जाएगा, जो कि जो इन्फेक्टेड है उसको वहां रखने के लिए, ठीक। तो ये आपका इसीलिए स्कूल को क्या किया जाएगा, फिलहाल के लिए बंद किया जा रहा है और स्कूल में वो सब फैसिलिटी फिर से लाया जा रहा है, ठीक, कि वो सब हो सके। तो ये दो पॉइंट हो गया। तीसरी बात की आपका 3 तारीख से स्कूल में एक स्टूडेंट वीक चल रहा था जो कि 3 तारीख से कंटिन्यू होना था, 1 तारीख से स्टार्ट हो गया था वो किताब वगैरह देना, तो अभी शायद वो बंद हो जाएगा। स्कूल से आपको नोटिफिकेशन आ गया होगा या फिर कल जाओगे आप 3 तारीख को तो आपको सब कुछ बता दिया जाएगा कि करना क्या है। और तीसरी बात लास्ट में आपको कहना चाहूंगा क्लास 11 एंड 12 दोनों के लिए, देखिए आपको बहुत कुछ सुनने मिलेगा कि हाँ एग्जाम बंद हो गया, बहुत सारे जगह पे आपको अलग अलग बातें कही जाएंगी कि एग्जाम नहीं होगा, नहीं होगा, इसमें कैसे एग्जाम हो सकता है। पर इतना याद रखिए, एक बार पिछला जो एग्जाम पोस्टपोन इसलिए हुआ था क्योंकि वो डेल्टा वेरिएंट बहुत ज्यादा घातक था, उससे मौतें ज्यादा हो रही थी। लेकिन ओमिक्रॉन से मौत नहीं हो रही है, उससे इन्फेक्ट ज्यादा हो रहा है। तो पहला तो यही हो गया कि सरकार ओमिक्रॉन अगर आता भी है और ज्यादा लोग नहीं मर रहे हैं तो ये एक समय से, और जो चीज जल्दी आता है वो जाता भी है। तो ओमिक्रॉन जल्दी मतलब बहुत ज्यादा इन्फेक्टेड है तो वो ज्यादा जल्दी चला भी जाएगा। तो इसीलिए आपका एग्जाम होने का बहुत ज्यादा चांसेस है। इसीलिए अभी तक अगर आप बोले कोई भी नोटिफिकेशन आपका काउंसिल की तरफ से नहीं हुआ है, देखिए लास्ट नोटिफिकेशन वही हुआ है आपका अटेंडेंस वाला, उसके बाद कोई नोटिफिकेशन नहीं हुआ, आया तो मैं जरूर आपको इन्फॉर्म करूंगा। और आप अभी क्या करोगे क्लास 11 एंड 12, देखिए आपका स्कूल तो बंद हो गया है, ऑनलाइन ही आप पढ़ाई कर रहे हो। मैं जितना हो सकता है आपको बताने की कोशिश करूंगा कि पढ़ना कैसे है। जैसे बहुत सारे कमेंट आया हुआ है कि सर पढ़ाई कैसे करें, तो मैं क्लास 11 एंड क्लास 12 दोनों के लिए वीडियो बनाऊंगा कि पढ़ाई आपको कैसे करना है ताकि एग्जाम के लिए अच्छा हो। और खासकर मैं 12 के लिए बोलना चाहूंगा कि आप एग्जाम की तैयारी कीजिए, बैठे मत रहिए कि हाँ कोरोना आएगा और आपको एग्जाम देना नहीं पड़ेगा। एक तो एग्जाम हो ही चुका है, ऐसा नहीं है वो जस्ट देखने के लिए एग्जाम था, उतना, उसका उतना वैल्यू नहीं था। अभी जो 2 तारीख वाला जो एग्जाम होगा उसकी तैयारी कीजिए, हो सके तो कुछ दिन के लिए पीछे चला जाए, मई महीना में एग्जाम हो जाए, लेकिन आपका एग्जाम होगा, ठीक। और, और एक बात कि ओमिक्रॉन जो है वो इतना खतरनाक नहीं है कि वो इतना मतलब, अ, सबको पैनिक दे दे कि हाँ सब बंद कर दो। अभी तक बंद कुछ भी नहीं हुआ है। केंद्र सरकार ने सभी राज्य सरकार को ये निर्देश दिया है कि आप इसके लिए कुछ करो ताकि ये फैले उतना नहीं, हो सके तो ज्यादा से ज्यादा प्रिकॉशन लिया जाए। और कुछ तो कहा है क्या कि ये वरदान भी है, क्योंकि जब कोई पेंडेमिक होता है तो लास्ट में एक एंडेमिक आता है जिसमें वो कम घातक होता है और ज्यादा फैलता है। इसके पहले स्वाइन फ्लू भी ऐसे ही आया था और गया था, ये भी वैसे आया है और ये जाते हुए में ऐसा ये वेरिएंट हो गया है। तो एक आशा है कि कल होके सिचुएशन बहुत अच्छा हो जाएगा, जैसे जिस समय डेल्टा के समय ऐसा नहीं था, लेकिन इसमें एक आशा है। और साथ ही साथ बहुत लोगों का वैक्सीनेशन हो चुका है, तो आप अगर सोच रहे हो कि एग्जाम नहीं होगा तो आप गलत सोच रहे हो, आपका एग्जाम होगा। मई में, अप्रैल नहीं हुआ तो मई में होगा, लेकिन होगा जरूर, इसलिए एग्जाम की तैयारी कीजिए। और साथ ही साथ एग्जाम में कैसे तैयारी करेंगे, किस तरीके से तैयारी करेंगे, हो सके तो मैं इसके आगे वीडियो बनाऊंगा सब सब्जेक्ट का, अलग-अलग सब्जेक्ट का कर करके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले, अगले वीडियो के साथ। और अपने आप को स्वस्थ रखिए, दूसरे को भी स्वस्थ रखिए। और अगर आपको लगता है कि हाँ थोड़ा बहुत भी, अ, मतलब आपको इन, थोड़ा सा भी अगर लगे कि सर्दी बुखार वगैरह है तो बाहर नहीं निकलिए, जैसा कि सरकार बोल भी रही है कि आपको घर में रहना है ताकि ज़्यादा इन्फेक्शन ना फैले और सभी लोगों को ना हो। तो आशा करते हैं कि आप स्वस्थ रहेंगे और अपनी तैयारी करेंगे, और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Thank you.